प्याज के बढ़ते दामों से आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइएगा। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि प्रधानमंत्री जी जल्दी ही प्याज के दाम कम करवा देंगे।
ओ जी, क्या कह दिया राहुल पापा, आप प्रधानमंत्री बनना चाहते हो तो ऐसे ही कह दो, मैं अभी इस्तीफा दे देता हूँ।
इस्तीफा देने को कौन कह रहा है? मैं तो आपसे प्याज के दाम कम करवाने को कह रहा हूँ।
अरे प्याज के दाम करवाना कोई बच्चों का खेल नहीं है। अरे इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ, इस्तीफा ले लो जी।
अरे नहीं, मेरे पास एक बढ़िया आइडिया है। भारत पाकिस्तान सीमा पर चलिए। हैंड्स अप
अरे ओ कौन है कौन है? ओ, ओ राहुल बाबा ओ कैसे हैं? ओ कितना अच्छा मौसम है। ओ मैं तो सैर करने निकला था। ओ लगता है ओ टहलते टहलते आपके इलाके में आ पहुंचा।
और और इनके हाथ में क्या है?
ओह ये ओ कुछ नहीं जी। ओ ये तो बच्चों के लिए मिठाइयाँ ले जा रहे थे।
देखूँ तो ये तो हथियार है। पकड़ लो।
अरे ओ sorry sorry sir sorry sir लगता है ओ फिर गलती हो गई। ओ प्लीज़ प्लीज़ ओबामा साहब को ज़िक्र मत करिएगा।
ओए बिल्कुल बताएँगे उन्हें अगर ऐसी हरकत की तो।
अगर चाहते हैं कि उन्हें ना बताएँ तो हथियारों की जगह प्याज सप्लाई कीजिए।
आ, प्याज?
ठीक सुना, ओए प्याज।
ओ है ज़रूर भिजवा देंगे। ओ कितने ट्रक चाहिए जी?
जितने भेज सकते हैं, लेकिन सारे ट्रक्स की पूरी चेकिंग होगी, समझे?
ओके जी ओके।
देखिए मनमोहन Singh जी, अब प्याज के दाम घट जाएँगे।
हेलो, क्या? ओ my God.
प्रधानमंत्री जी, अब क्या हुआ?
ओए शरद पवार के नए बयान से प्याज के दाम फिर ऊपर चढ़ गए। ओए अब की करूँ?
हाँ, इसका इलाज तो मेरे पास भी नहीं है।